Parasyte मतलब परजीवी, परजीवी मतलब कि दूसरों पे जीवित रहने वाला, किसी दूसरे व्यक्ति, बॉडी या किसी चीज के ऊपर जीवित रहता है, मतलब उनको मारकर खुद को जिंदा रखने वाली ऐसी चीज होती है। आपने अगर बायोलॉजी पढ़ी है तो समझ जाओगे, अगर नहीं पढ़ी है तो क्या फर्क पड़ता है यार, मूवी देखनी है, सीरीज देखनी है, उसके लिए इतना ज्ञान थोड़ना चाहिए होता है। तो आज के हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे Parasyte The Grey करके एक सीरीज आती है Netflix के ऊपर। अब देखो यार, पैरासाइट करके कुछ चीजें मार्केट में ऑलरेडी मौजूद हैं, जैसे कि पैरासाइट करके साउथ, साउथ कोरिया की एक मूवी भी है, बहुत बढ़िया मूवी है, मुझे वो बहुत पसंद आई है। जो उसके अंदर विचारधारा की जो एक लड़ाई दिखाई गई है वो मुझे काफी अच्छी लगी है। उसके अंदर पैरासाइट मतलब कोई चीज आकर हमला नहीं कर रही है, कुछ और ही तरीके के, वो एक पैरासाइट के नाम से मूवी है। आप अगर आपने नहीं देखी तो वो एक बार जरूर देखना, वो वाकई में बहुत बढ़िया मूवी मुझे लगी। उसके अलावा एक Anime सीरीज भी है पैरासाइट मैगजीन करके, मुझे वो Anime सीरीज भी बहुत ज्यादा पसंद है। अब पैरासाइट करके ये दो चीजें मैं ऑलरेडी देख चुका था, मुझे लगा यार Parasyte The Grey करके एक जो Netflix के ऊपर सीरीज आई है ये भी कुछ उस तरीके की बेहतरीन चीज निकलेगी, और इसलिए मैंने इस सीरीज को देखना शुरू किया। लेकिन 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 खैर लेकिन पे तो बाद में आएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस सीरीज की कहानी की बात कर लेते हैं। तो देखो क्या है, आसमान से कुछ कीड़े बरसने स्टार्ट हो जाते हैं धरती के ऊपर, मतलब किसी एक शहर में, साउथ कोरिया में, क्योंकि वहीं की एक सीरीज है ये। वो इंसान के अंदर कान, नाक, आंख, मुंह, जहां पर भी छेद है वहां से वो घुसना स्टार्ट करते हैं इंसान के शरीर में, और इंसान के शरीर के मतलब ये जो दिमाग है ना, इसको खा जाते हैं। अब एक तरीके से दिमाग खा गए तो बॉडी क्या रहेगी, अब उनके कंट्रोल में आ गई, वो इस इंसान के शरीर को कंट्रोल करके दूसरे इंसानों को मारना शुरू करते हैं। एक्चुअल में बस इनका यही मोटिव होता है यार, बस दुनिया पे ऊपर कब्जा कर लो। हर एक आजकल मूवी या सीरीज आओ, बस एक ही काम है, दुनिया पे कब्जा कर लो, इंसानों को मार दो, दुनिया पे कब्जा कर लो, इंसानों को मार दो। अभी थोड़ी दिन पहले एक थ्री प्रॉब्लम बॉडी करके आई थी, उसमें उसके अंदर भी तो वही मोटिव था, एलियन आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, क्योंकि इंसानों को मारना, दुनिया पे कब्जा करना, बस मतलब हमारे लिए तो रहने के लिए जगह ही नहीं छोड़ेंगे। तो इन पैरासाइट में से एक ऐसा पैरासाइट होता है जो एक लड़की के दिमाग पे सही रूप से कब्जा नहीं कर पाता, मतलब वो आधी पैरासाइट होती है, आधी इंसान होती है, पूरी इंसान होती है, थोड़ी बहुत पैरासाइट होती है। फिलहाल जब मूवी आप ये सीरीज देखोगे तब आप समझ जाओगे। एक ग्रे करके एक टीम भी होती है जो इन पैरासाइट को मार रही होती है। ये तमाम चीजें आप लोगों को इस सीरीज में देखने को मिलेंगी। भैया अब इस जो लड़की है इसके ऊपर पैरासाइट ने कब्जा कर लिया, ये कैसे अपनी लाइफ को जिएगी, या इसका क्या महत्वपूर्ण रोल होने वाला है, जो ग्रे टीम है वो क्या पैरासाइट को खत्म कर पाएगी, नहीं कर पाएगी, इन तमाम सवालों के जवाब आपको इस सीरीज में देखने को मिलेंगे। Netflix के ऊपर ये आई सीरीज, इसमें छह एपिसोड हैं, हर एपिसोड तकरीबन एक घंटे के आसपास है, यानी आपको छह घंटे इस सीरीज को देने पड़ेंगे। अब क्या अच्छा है क्या बुरा है उसकी अगर हम बात करें तो अच्छी बात तो यही है कि इसके अंदर छह ही एपिसोड है, मतलब इस सीरीज को ज्यादा नहीं झेलना पड़ेगा। और बाकी इसके अंदर जो कैमरा वर्क किया गया है वो भी काफी बढ़िया है, इफेक्ट वीएफएक्स बात करूं वो भी काफी अच्छे लगे। और इसके अंदर जैसे एक करेक्टर डेवलपमेंट है, भाई कोई एक लड़की है, मतलब जो भी इसमें उनके नाम बड़े अजीब है यार, उनके नाम याद करने में बैठा था लेकिन मुझे लगा इनसे बेटर तो मैं पढ़ाई कर लूंगा, नाम याद नहीं होंगे मुझे। तो वो एक जिस लड़की के ऊपर कब्जा करता है एक पैरासाइट, तो उसकी स्टोरी दिखाई जाती है, या फिर जो भी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो इसके अंदर करेक्टर उनकी कहानी दिखाई जाती है ताकि हम उन करेक्टर से कनेक्ट हो पाए, जो एक अच्छी चीज है। साथ ही साथ इसके अंदर एक इमोशनल एंगल भी डाला गया है जो मुझे लगता है कि बहुत काम किया है इसके अंदर, मतलब काम किया है नहीं किया है, थोड़ा बहुत तो काम किया है। तो ये होगी इस सीरीज की अच्छी अच्छी बातें। तो इसमें कमियां क्या है? कमियां तो देखो यार, सबसे अच्छी बात तो मुझे मतलब या कमी मुझे ये लगी कि इसमें छह एपिसोड है। मतलब अच्छी बात इसलिए कि भाई ज्यादा टॉलरेट नहीं करना पड़ेगा। बुरी बात ये कि भाई तो मतलब कि यहाँ पर इतना फोकस स्टोरी पे नहीं था, वो इतनी इंटरेस्टिंग नहीं बनाई गई है यार। हमने ठीक है, एक आप देख रहे हो ना पैरासाइट वाली एक सीरीज जिसके अंदर हमने देख लिया कीड़े आ चुके हैं, कब्जा कर चुके हैं, उनके बीच में जो फाइटिंग हो रही है वो इतनी इंटरेस्टिंग नहीं निकल रही, उनका जो मोटिव बस वही है यार दुनिया पे कब्जा कर लेंगे यार। हर एक मूवी सीरीज, हर दूसरी तीसरी मूवी ये यही निकल रही है ना, उसके ऊपर सेम यही कहानी, बस आपने इसका रूप दे दिया अलग से, अब पैरासाइट कब्जा करना चाह रहे, तो इसमें अलग क्या है यार। इसके अलावा इंटरेस्टिंग स्टोरी नहीं बन पाती है। हाँ स्टार्टिंग में सही है, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट बनता है, लेकिन आप तीन या चार एपिसोड देख लेंगे फिर लगेगा यार उस लेवल का इंटरेस्ट नहीं रहा है जो स्टार्टिंग में था। इसके अलावा इसमें जो आपको दो पैरासाइट हैं उनकी आपस में जब लड़ाई हो रही होती है ना, वो बिल्कुल ही वाहियात ही लगेगी मुझे तो यार। उसमें कहीं पर भी मैंने इतना ध्यान से उस फाइटिंग सीन को देखा, बल्कि बैक कर करके देखा, मैं कहा यार मार कहां रहे हैं ये एक दूसरे को, कहां पर वो फाइटिंग हो रही है, कुछ भी कुछ नहीं लग रहा यार। मतलब इतना घटिया मुझे वो फाइटिंग सीन लगे हैं दो पैरासाइट के बीच में, बिल्कुल भी कोई भी मजा नहीं आया उसके अंदर। और देखो यार, मैंने पैरासाइट करके ऑलरेडी दो चीजें मैंने देख ली थी। एक मूवी जो मुझे बहुत पसंद आई, मेरी फेवरेट मूवी है। इसके अलावा एक जो Anime सीरीज थी वो मैंने देखी, वो मेरी फेवरेट है। तो मुझे लगा कि यार इससे बहुत ज्यादा उम्मीदें मैं लगा के बैठा था, क्योंकि दो पैरासाइट हैं, मतलब <laughs> दो पैरासाइट नाम से जो ऑलरेडी जो अच्छी अच्छी चीजें देख चुका हूँ, तो ये भी बहुत अच्छी जाएगी। लेकिन उन उम्मीदों पे ये मूवी बिल्कुल भी खरी नहीं उतरती। आप जिस तरीके के Anime सीरीज देखते हो, Anime सीरीज में जिस तरीके की कहानी आप देखते हो, करेक्टर डेवलपमेंट या फिर जिसकी स्टोरी आप देखते हो, वो बहुत बढ़िया है। इसमें वो बिल्कुल भी बात नहीं है। मैं नहीं कहूंगा कि उसकी कॉपी, बिल्कुल कॉपी तो यार होती तो भी अच्छी बात थी ना, ये तो कॉपी के आसपास भी नहीं है, उसके लेवल को भी टच नहीं करती है, मुझे ऐसा फील हुआ। हाँ, सबके अपने अपने ओपिनियन होते हैं, सब, मैं तो कहता हूँ ना, हाथ की पांचों उंगलियां जब बराबर नहीं होती तो जरूरी नहीं कि आप मुझसे ही एग्री करो, शायद आपको ये पसंद आ सकती है। आपने अगर ऐसा कुछ नहीं देखा है, आपको एक नई चीज लगेगी तो शायद आप उसको बहुत अच्छा लगोगे। मेरी तरफ से देखो, इसको मैं देना चाहूंगा six out of ten. Hindi dubbing की बात करूं तो अच्छी है Hindi डबिंग, कोई फालतू का रेफरेंस नहीं है। हाँ, कोई मारकाट इसके अंदर इतनी कोई मारकाट यार नहीं है, ठीक है सर काट देते हैं, वो मारकाट कह सकते हैं उस चीज को। तो अगर आप लोगों ने इस सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट सेक्शन ओपन रहता है जिसके अंदर जीरो कमेंट आते हैं, उसको भर दो यार, एक आधा कमेंट कर दो तो ठीक है। अगर आपको अच्छी लगी है तो बताना कि कैसी लगी, मतलब अच्छी लगी है क्यों लगी है, नहीं लगी है तो क्यों नहीं लगी है। अगर नहीं देखे तो आपके सामने Review है, आप देखना चाहो तो देखो, नहीं देखना चाहो तो यार मैं कौन सा आपको जबरदस्ती कह रहा हूं, जाके देख लो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।